सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी सेविका बहनों का आज की एक और महत्वपूर्ण वीडियो में। तो बहनों, जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि समाजिक अंकेक्षण वर्ष में दो बार किया जाता है, 20 दिसंबर और 20 जून। तो जैसा कि अभी 20 जून आने में 2 से 3 दिन का समय है, उससे पहले ही आप लोगों के लिए एक ICDS की तरफ से लेटर जारी कर दिया गया है, जिसमें कि आप लोगों का जो समाजिक अंकेक्षण 20 जून को होने वाला था उसको फिलहाल स्थगित कर दिया गया है। जी हाँ, ये बड़ी खबर आप लोगों को इस वीडियो में बता रहे हैं कि समाजिक अंकेक्षण 20 जून को नहीं किया जाएगा। इसका कारण क्या है और किस दिन को ये समाजिक अंकेक्षण किया जाएगा, इसकी पूरी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में मिलने वाली है। साथ ही साथ आंगनबाड़ी केंद्र में क्या फिर से छुट्टी रहने वाली है, इन सभी चीज़ों के बारे में आप सभी को आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत मोटिवेट मिलती है और हम आप लोगों के लिए इस प्रकार से वीडियोज़ लेके आते रहते हैं। यदि आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं लेटर की ओर। तो देखिए, यहाँ पे जो है ICDS का लेटर हमें प्राप्त हो चुका है। बिहार सरकार ICDS निदेशालय की तरफ से लेटर जारी किया गया है, जिसकी संचिका संख्या है 3703। ये जो लेटर जारी हुआ है वो 15/6/2024 यानी कल शाम को ही ये लेटर जारी हुआ है। इस लेटर को जारी करने वाले हैं अनुश्रवण पदाधिकारी ICDS निदेशालय। सेवा में सभी जिला पदाधिकारी को ये लेटर भेज दिया गया है। इस लेटर का मुख्य विषय यहाँ पे दिया गया है, आप लोग यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। लिखा गया है, समाजिक अंकेक्षण प्रक्रिया 2014 के अनुसार सभी आंगनबाड़ी केंद्रों पर दिनांक 20/6/2024 को निर्धारित समाजिक अंकेक्षण कार्यक्रम के संबंध में। देखिए, इसके साथ में प्रसंग भी जारी किया गया था, विभागीय पत्रांक 2960 दिनांक 22/5/2014। नीचे लिखा गया है, महानिर्देशानुसार उपयुक्त विषय प्रासंगिक पत्र के संबंध में कहना है कि समाजिक अंकेक्षण प्रक्रिया 2014 के अनुसार सभी आंगनबाड़ी केंद्रों पर दिनांक 20/6/2024 को समाजिक अंकेक्षण किया जाना था, जिसे राज्य में अत्यधिक लू का प्रकोप रहने के कारण स्थगित की जाती है। देखिए, यहाँ पे लिखा गया है कि 20 जून को जो आप लोगों के आंगनबाड़ी केंद्र पर समाजिक अंकेक्षण होने वाली थी उसको फिलहाल यहाँ पे स्थगित कर दिया गया है। इसका कारण जो है वो अत्यधिक लू पड़ने के कारण यानी गर्मी पड़ने के कारण जो आप लोगों का समाजिक अंकेक्षण है उसको अभी स्थगित कर दिया गया है। नीचे लिखा गया है, समाजिक अंकेक्षण कार्यक्रम दिनांक 20/7/2024 को आयोजित की जाएगी, यानी कि इस कार्यक्रम को अगले महीने 20 जुलाई को आपके आंगनबाड़ी केंद्र पे फिर से किया जाएगा। तो आप लोगों के लिए बहुत ही बड़ी खबर है। जैसा कि आप लोग 20 जून को जो समाजिक अंकेक्षण होती है उसकी प्रक्रिया आप लोग पहले से ही तैयारी कर लेती हैं, जैसे कि रजिस्टर वगैरह बैठक भी आप लोगों को करना होता है कि इस दिन हमें आंगनबाड़ी केंद्र पे समाजिक अंकेक्षण करनी होती है। तो ये आप लोगों को अब नहीं करनी है, अब आप लोगों को अगले महीने का फिर से वेट कर लेना है, ठीक है। तो 20 जुलाई को आप लोगों के आंगनबाड़ी केंद्र पर यह कार्यक्रम किया जाएगा। साथ ही साथ देख पा रहे हैं कि जिस प्रकार से गर्मी पड़ रही है तो आंगनबाड़ी केंद्र का अभी जो छुट्टी है उसको बढ़ाया जा सकता है। अभी इसका कोई लेटर जारी नहीं किया गया है, ठीक है। जल्द ही कोई यहाँ पे लेटर जारी होने वाला है, क्योंकि इस प्रकार से जो गर्मी पड़ रही है इसको देखते हुए फिर से आंगनबाड़ी केंद्रों में छुट्टी की जा सकती है।
तो I hope आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को लाइक करके अन्य Anganwadi बहनों तक शेयर कर दीजिएगा। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।